हेलो दोस्तों, Raj Halwai Recipes में आप सभी का स्वागत है। अगर हमारे चैनल पे आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए। चलिए हम शुरू करते हैं।
हेलो दोस्तों, Raj Halwai Recipe में आज हम बनाएंगे सूजी के गुलाब जामुन। तो सूजी के गुलाब जामुन बनाने के लिए सबसे पहले हम सूजी लेंगे। तो ये कप सूजी लिया है हमने, एक कप में हमारा 165 ग्राम सूजी है। इसको बिल्कुल हमने तोल लिया है। उसके बाद में ये देखिए बारीक सूजी है, मोटी सूजी नहीं लेना है, इससे बारीक सूजी लेना है। अगर आपके पास मोटी सूजी हो तो आप मिक्सी कर सकते हैं। उसके बाद में गैस ऑन करके हमने पैन रखा है ऊपर, इसमें हम 50 ग्राम तक घी ऐड करेंगे। पैन में गैस का फ्लेम बिल्कुल हमने कम रखा है और इसमें घी से लेप कर देंगे अच्छी तरह फ्राई पान में। उसके बाद हम इसमें दूध ऐड करेंगे। तो दूध ये हमारा पहले से उबला हुआ है, ये 2 कप हम दूध ऐड करेंगे। 500 ग्राम दूध हम इसमें ऐड कर देंगे। ये हमारी बारीक सूजी है, दूध हमारा गर्म हो रहा है। उसके बाद में गर्म होने के बाद में हम थोड़ी-थोड़ी सूजी ऐड करेंगे। तो ये हमारी बारीक वाली सूजी है। अब हमारा दूध गर्म हो चुका है, इसमें थोड़ा-थोड़ा हम ऐड कर देंगे। थोड़ा-थोड़ा ऐड करते रहेंगे, इसको हिलाते रहेंगे अच्छी तरह कि इसमें लम्स वगैरह जो है, गुठली वगैरह ना पड़े। इस तरह हम अच्छी तरह थोड़ा-थोड़ा ऐड करते रहेंगे, अच्छी तरह इसको मिक्स करते रहेंगे। भट्टी का फ्लेम बिल्कुल कम रखना है। तो ये हमने 165 ग्राम सूजी इसमें ऐड कर दिया। अब इसको हिलाते रहेंगे। थोड़ी देर में ये दूध हमारा सारा अब्जॉर्ब कर लेता है सूजी। जैसे जैसे ये ज़्यादा गर्म होता है वैसे ये दूध हमारा अब्जॉर्ब कर लेता है। उसके बाद में थोड़ा इलायची पाउडर इसमें ऐड किया है स्वाद के लिए। तो ये हमारा दूध बिल्कुल सारा सूजी ने खींच लिया है, बिल्कुल अब्जॉर्ब कर लिया है। अब ये रस जो हमारी सूजी की है, सूजी बिल्कुल टाइट हो रही है। ये देखिए बिल्कुल टाइट हो रहा है, बिल्कुल पैन हमारा छोड़ दिया है। अब गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे। उसके बाद में इसको इस तरह थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। बाद में हम इसको उतार लेते हैं गैस के ऊपर से और इसको थाल में पलट देंगे कि ये ठंडा हो जाए। इसको अच्छी तरह फैला दिया है थाल में कि अच्छी तरह ये ठंडा हो जाए।
उसके बाद थोड़े देर बाद ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है। दस मिनट के बाद इसको हम अच्छी तरह मैश कर देंगे दोबारा। मैश करने के बाद इसमें हम थोड़ा सा मीठा सोडा लगाएंगे। ये चम्मच में बिल्कुल एक चुटकी मीठा सोडा है, जिसमें हम अपनी चुटकी से उठा सकते हैं। बिल्कुल कम मीठा सोडा है ये। इतना मीठा सोडा हम इसमें ऐड करेंगे। एक चुटकी से आप ऐड कर सकते हो। और ये एक चम्मच हमने ये शुगर पाउडर लिया है, इसमें मिक्स कर देंगे अच्छी तरह। थोड़ा सा पानी मीठा सोडे के ऊपर ऐड करेंगे। उसके बाद में हम अच्छी तरह ये सूजी के, सूजी में बिल्कुल हम ऐड कर देंगे। जो सूजी का हमने दूध का मिक्सचर बनाया है, इसमें हमने ऐड कर दिया है। इसको अच्छी तरह मैश कर लेंगे कि शुगर पाउडर भी और मीठा सोडा भी अच्छी तरह मिक्स हो जाए। मीठा सोडा ज़्यादा नहीं लगाना है, बस एक चुटकी से ज़्यादा ना लगे, नहीं गुलाब जामुन तुरंत फट जाते हैं। मीठा सोडा बहुत कम ही लगाना होता है। उसके बाद में हमने गैस ऑन करके कढ़ाई रखा है। अब हम चाशनी बनाएंगे। कढ़ाई में हमने दो कप पानी ऐड किया है। ये 400 ग्राम तक पानी हो गया और दो कप ही हम शुगर ऐड करेंगे। 400 ग्राम तक हमारा शुगर हो गया। दोनों मिक्स करके हम चाशनी बना लेंगे। शुगर और पानी हमने दोनों बराबर बराबर ऐड किया है। थोड़ी देर इसको हिलाते रहेंगे। गर्म होने के बाद शुगर मेल्ट हो जाता है और उबाला आ गया। अब हमारी चाशनी बनके तैयार हो गई। दो मिनट उबलते रहता है, इसको उबाला दे देंगे। उसके बाद में इसमें कोई तार नहीं होता है, बिल्कुल हल्की सी चपचपी सी होती है, तार बिल्कुल नहीं होता है। इसको हम उतार देंगे। दूसरी गैस के चूल्हे पे रख देते हैं जो बंद पड़ी है, और जलते हुए गैस चूल्हे पे हम अपनी कढ़ाई रख देते हैं जिसमें हम रिफाइंड ऑयल ऐड कर देंगे। तो ये हमने रिफाइंड ऑयल ऐड कर दिया है। उसके बाद अब हम गोली बनाएंगे इसकी, जो हमने मसाला लगाकर तैयार किया था, सूजी और दूध मिक्स वाला, जो हमने मीठा सोडा और शुगर पाउडर भी मिक्स किया था। अभी एक छोटे छोटे पीस में हम तोड़ लेंगे। जितने शेप में, छोटे बड़े साइज में जिस तरह आपको बनाना, उतने शेप में आप पहले पेड़ी तोड़ लीजिए।
तो ये दस दस ग्राम की गोलियाँ हमने तोड़ी है। दस दस ग्राम की गोलियाँ बनाने के लिए हमने ये तोड़ दिया है छोटे छोटे पीस में। उसके बाद में ये गोली बिल्कुल हम राउंड मार के गोली कर देते हैं, अच्छी तरह मैश करके गोली कर देते हैं, बिल्कुल ये गोल हो जाती है। ये साफ़ सुथरी गोली हमारी बन गई। दूसरी भी हम करके दिखाते हैं। तो ये हमारी दूसरी भी होगी। ये तीसरा हमारा हो रहा है। तो एक हाथ में हम दोनों हाथ से दो दो गोलियाँ करते हैं। ये छः गोलियाँ हमारी बन चुकी हैं। उसके बाद में हम ये सारा बाद में कर लेते हैं। अब हम कढ़ाई गर्म हो चुकी है, गोलियाँ हमने कर लिया है। उसके बाद में इसमें हम डालते हैं एक गोली। इसका टेम्परेचर चेक करते हैं, टेम्परेचर सही है। टेम्परेचर इसमें थोड़ा ज़्यादा टेम्परेचर में सूजी का गुलाब जामुन थोड़ा ज़्यादा टेम्परेचर में डालना होता है, बिल्कुल कम में नहीं डालना होता। खोए पनीर के या खोए के गुलाब जामुन थोड़े कम में डालने पड़ते हैं, लेकिन ये सूजी का गुलाब जामुन है, ये तेल में थोड़ा सा टेम्परेचर ज़्यादा चाहिए, नहीं तो ये फट जाते हैं। तो पहले टेम्परेचर में हम थोड़ा सा ज़्यादा जि-, जिस समय बहुत भी ज़्यादा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल मीडियम टेम्परेचर होना चाहिए। ये तुरंत ऊपर आ जाए। ये देखिए, ये तुरंत फूल फूल के ऊपर आ रही है। बिल्कुल कम में डाल दोगे तो ये फट जाएगी। उसके बाद में ये देखिए सारा ऊपर आ चुका है। अब इसको हम फ्राई करते रहेंगे, इसको हिलाते रहेंगे अच्छी तरह। इस तरह हम हिलाते रहेंगे और ये गोल गोल सा घूमता रहता है चारों तरफ, इसके राउंड मार के अच्छी तरह ये पक जाता है। इसको हिलाते रहेंगे। भट्टी का फ्लेम थोड़ा सा जब ये ऊपर आ जाता है गोलियाँ, तो हम भट्टी का फ्लेम थोड़ा सा तेज़ कर लेते हैं। उसके बाद में जब ये ब्राउन होने लगता है, ये इस अवस्था में जब हल्का हल्का ये ब्राउन होने लगता है और तेल में टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है, तो थोड़ा सा हम कम कर लेते हैं, मीडियम पे कर लेते हैं अपने गैस भट्टी, और इसको हिलाते रहेंगे। और इसको देर तक तलाई करना होता है, कम से कम पंद्रह मिनट से ऊपर लग जाते हैं इसको, तब ये हमारा गुलाब जामुन बढ़िया से पकता है। इसको थो-, थोड़ा मीडियम सेक में इस पर चलने दीजिए और अच्छी तरह इसको पकाते रहिए।
इस तरह हम पकाते रहेंगे गुलाब जामुन अच्छी तरह। सूजी का गुलाब जामुन बिल्कुल टेम्परे कम टेम्परेचर में नहीं डालना चाहिए, क्योंकि ये कम टेम्परेचर में डाल दोगे तो ये तुरंत फट जाता है। थोड़ा सा ऊँचे टेम्परेचर में डालना चाहिए, तब ये बिल्कुल गोल सा रहता है और फटता भी नहीं है। तो इस तरह देखिए गुलाब जामुन हमारे बिल्कुल ब्राउन रंग के हो चुके हैं। फ्राई करते करते इसके पंद्रह मिनट होने वाले हैं। अब ये हमारा जो गुलाब जामुन है बिल्कुल ये फ्राई हो चुका है, ब्राउन कलर ले लिया है। ये पंद्रह मिनट से ऊपर तक फ्राई करोगे तब अंदर तक ये पकता है। तो ये देखिए बिल्कुल ये ब्राउन हो हो गए हैं गुलाब जामुन अपने। अब इसको हम चाशनी में ऐड करेंगे। देखिए गुलाब जामुन बिल्कुल गोल गोल से ये फटे नहीं हैं, बिल्कुल साफ़ सुथरे गुलाब जामुन हैं। उसके बाद में ये हमारी चाशनी है जो हमने बनाया था, इसमें ऐड कर देंगे। इसको हिला देंगे हम कि चाशनी हमारी ऑब्जॉर्ब कर ले। तो ये तुरंत हमारी चाशनी ऑब्जॉर्ब कर लिया है। शुगर आपका ज़्यादा ठंडा हो तो हल्का सा गर्म कर सकते हो चाशनी। तो हमने हल्का सा गर्म किया है दोबारा, उबाला ना आए, बिल्कुल हल्का सा गर्म करना होता है, ज़्यादा गर्म करने की ज़रूरत नहीं होती है। अब ये हमारे गुलाब जामुन सूजी के बन चुके हैं। थोड़ा सा हमने डोंगे में निकाल लिया है। उसके बाद में ये आपको दिखाते हैं बिल्कुल, ये चम्मच में हमने लेके दिखाया है। ये देखिए ये पीस हम उठाते हैं, देख ले कितने जितनी चाशनी हमारी भरी हुई, अच्छी तरह देख ले कि अच्छी तरह ये निचुड़ रही है। तो इसको हम पीसेज काट के भी दिखाते हैं, बिल्कुल ये सॉफ्ट पीस, तुरंत ये अंदर तक ये जाली बनी हुई है। ये देखिए बिल्कुल, ये देखिए अंदर तक जाली, बिल्कुल ये सॉफ्ट गुलाब जामुन बन चुके हैं। आप भी अपने घर में बना सकते हो सूजी के गुलाब जामुन। उसके बाद हमारे चैनल पे जाइए आप, हलवाई की हर वीडियो आपको रसगुल्ले, गुलाब जामुन, बर्फ़ी, चमचम जो भी आपको देखना आप हमारे चैनल पे देख सकते हो। हमने ऊंची क्वालिटी में, बड़ी क्वालिटी ने में भी हमने ऐड किया है।
तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हलवाई वाली वीडियो हमारी आपके पास पहुंचती रहे। वीडियो देखने के लिए thank you so much.